प्राइब कर दो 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 जो मेरे साथ बुच जो तडबा दिरु लाती सबसे प्यारी तेरी सूरत प्यार है बस तेरा प्यार ही मात रुझे सलाम मात रुझे सलाम मात रुझे सलाम वंदे मात रुझे वंदे मात रुझे मात रुझे वंदे मात रुझे अब गेस्ट अफ़ना बेस्ट नोल फॉर पॉर्ट्राइंग स्ट्रॉंग डैनामिक क्यारेक्टर्स। उनके पारे में बोलने से पहले में उनका वो नाम बोलना चाहूंगा जो मुझे और हमारे सारे स्टूरेंट्स को बहुत पसंदे। एक और नाम है पंडित Ganga, Vidya, Dhar, Maya, अंगर, स्ट्री, Gran Badinda, Porstri Coddy Now I request our guest of honor Srimukesh Ghamuna to motivate our students with his precious words बाए, सभी राम डंदी के स्टूडन्ट की दोविधा सबस्कता हो फुट्र आज पहले बार कारगिल बौर क्या था, क्या हुआ था, कहां है, मैं समझता हूँ, हमारे हिंदुस्तान के मिजरर्टियब लोगों को नहीं मादा हूँआ कि कारगिल है का और आज इन्हों ने अच्छी तरह से एक्स्प्रेंट किया कि मुझे पहले बार समझ में आया कि कितना effort आठ करोण एक दिन में spend करते थे हमारे हमारी सरकार, उस पर कितनी बड़ी और कितनी विशख वोर होगी, कुरुक शेक्तर का मैदान तो कुछ भी नहीं है, फुरुक शेक्तर के साथ कितने रोग शक्तिमान ध्यान से देखते हैं, मुझे बताइए, राम राम राणी शक्तिमान ने पहला मंत्र दिया था, sit tallest, stand tallest, walk tallest, जब भी बैठो, सीफे बैठो जब भी खड़े रहो, सीफे खड़े रहो, और जब भी चलो, सीफे चलो, full height का इस्तमाल करो, यहां मैंने बच्चों को देखा धीरे-धीरे, ऐसे, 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 ऐसे मैं समझ सकता हूँ आपकी जबिता क्योंकि कारगेल वोर कितना हैवी आपके ओपर आगया था, क्या ठक रहे होगे, लेकिन आप मिलिटरी स्कूल के है, इसे लिए मैं आप जो इसलिए डिमांड कर रहा हो, कि जबी भी बैठो, सीफे बैठो, योजू यूजूर, फाइन कॉलंब शोडर में, स्ट्रेट अर अगर आप जिंदगी पर ऐसा रहोगे, कोई ब्यमारी आपको तंग नहीं करेगी, आप ऐसे बैठोंगे, फिर ऐसे हो जाओगे, फिर कम्प्यूटर केम खिलब, ऐसे बैठ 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 तो माताओं को पिदाओं को मंच पर बैठे हमारे सीमा की सुरक्षा में लगे हुए योध्धाओं को और मेरे छोटे मोटे प्यारे सभी बच्चों को मुकेश खन्ना दियों से प्रड़ा पनंतु फिर वही पनंत ताथ स्री गंगा पुत्र भीशुप पितामा के तरफ से कुछ कहना चाहूं तो आप सभी को यही कह सकता हूं कि आयोश्मा अकंद सहबाद के वती भवव पुत्रियों एक बाद ध्रिद्रास्ट को कहाता है शटफुत्र भववव वाबर यूग में तो सौ फुत्रों ने पितामा को बाड़ों की शिया पर लिदाने में कोई कसर भी इसलिए आज के यूग में दो या तीम बस और बच्चों को हमारे यहां मिलिटरी स्कूल के सभी बच्चों क अगर शक्तिमान की तरफ से कुछ कहना चाहूं तो यही कह सबता हो के वो बच्चा सोज रहा है कि अपि लग उड़के क्यों नहीं हूँ मेरे साथ यही दुविदार पूतर भाई एक साथ दो दो रूप लेकर जे रहा हूं Two distinct identities I have to carry every moment of my life, my existence मेरे सामने मेरे से दबल उम्र की माताची आप खड़ी हो जाती है ऐसे करें मैं बोलता हूं माताची आप मुज़ूर्ग है आप आशिर्वाद दीजे ने तमेते पितामा चो वहारी बहुच्य है कोई बच्चा मेरे स्कार्थ मदर के केता है ए ए जादू करके देखाओ न मवन तक चुक कोई जादू नहीं हो था कोई उड़ना है यह था सब कंप्यूटर में मुझे पता लगा कि मिलिटरी आपका स्कूल भोस्का मिलिटरी स्कूल 96 में शुरू हुआ आपके वहां उसके कितने स्टूडेंट निकले थे 45 स्टूडेंट्स निकले थे मैं आप लगों को एक अच्छा को इंस बताओ कि शक्तिमान का जन्म 97 तो मैं समझता हूं शायद मै इहार के बिटरी स्कूल से निकला हूं और वहां में एक साव्डत है। It's a great thing for me to have on this particular day which is just three days away from my birthday, 23 तारिक पभवि मने जनम दिन बनाया। Chaya 26 को हता थो अच्छा होता नेरे जनम दिन का भी है। महाभारत में भीशन पितामा ने बाणों की शया पर जब लेटे थे तो कृष्ण भगवान ने कहा था उन्हें पितामा युधिस्टिर को राजधर्म का ज्यान दीजिए उसमें एक बात कही थी उन्होंने उन्हें कहाता देश की सीमा माता के वस्ट की भाती उच्छमन होती है उसकी सदाय पुरक्षा करना उसकी सदाय पुरक्षा करना दिन रात सीमाओं पर जुड़े रहते हैं यह देश जहां हमें इंडिपेंडन्स मिले हुए इसतने साल बीच गए है कि लोगों को आजकल की जो यह यूथ है यह जनरेशन है इन लोगों के लिए आजादी ऐसे लगता है कि चांदी के ठाली पर दी हुए इन्होंने बाप कमा रहा है दाखों अरबों कब रुटे कमा रहा है और बच्चा समझता है कि मैं आजाद हूं मैंने आए अग्रीडम आप स्पीच आए अग्रीडम को देस लेकिन वो यह बात नहीं आद करते कि सुदंत्ता जो उन्हें मिली है वो सस्ते दामों पर नहीं मिली थी पुद्ध सस रहते हुए हैं जो अपना अपना तनमंद खल सब लुटा देते हैं वहाँ पर शहीद हो जाते हैं उनी की बदॉलत आज आप आराम से पिक्चर देखते हो पार्टी आइटरिट करते हो डांस करते हो भांगा करते हो बिस्निस करते हो वो यही है कि ऐसे लोगों का संवान श मेरस का वहत आप लोग कि यह का था मैंने का मैंने का मैंने चाइना वार भी देखी है पाकिस्तान की शायद पिछली वार भी हुई थी यह वो भी मेरे सामने से गुजरी है लेकिन मैं मेरी उमर 160 साथ है पुत्र मैंने तो खुरुक्षेत्र का मैदान नहीं देखा है उपत्र मैं वह सब और देख चुका हूं लेकिन आज की जनरेशन को अगर ये बात मानू पड़ती है कि हमारा देश हमारी सीमा हमारा महला हमारा गाउं बाहर से कोई अटैक कर सकता है और उसको बचाने के लिए कितना कि आजाधी को स्वटंत्रता को लाइट्नी मत लो उस से सीरियस की लो कि हम स्वटंत्र है इस सबसे बड़ी बात है गुलामी हमने 200 सान सही है लेकिन आज अगर हम स्वटंत्र हैं तो हमारे कुछ य Halfठंत की वज़े से हम चैन की मीन सो पाते हैं इसलिए मैं उनको से लिूट करता हूं और मैं उन सभी यो धाओं को घीशन के कामा की तरफ से वो आशिरवाद देना चाहूंगा जो अपने प्रीय अर्जन को दिया करते थे वुजई भववपत्र भीज़ेगी मुझे खुशी है कि मैं इस स्कूल और मैं यह बनाना चाहूंगा कि अगर आप लोग मिलिटरी स्कूल के हैं आज देश को मिलिटरी सैनिकों की आवश्यक्ता पहले से ज्यादा है हम डिसकस्ट भी कर रहे थे यह बात निकली थी जो मेरे जमाने में निकली थी आएं बीसी एल की बनने के लिए और लॉप किया था लॉयर बने के लिए नहीं मेरे जिंदगी में श्यादा है आई कहना ना लिक्ता था इसार अगर आप कमिटेट हो किसी में मैं चाहता था किमिकल इंगिंबिट का इंगिंग्रар कि हर स्जुदेंट पैसा कमाना चाहता है नर्साइज की तरब जुक रहा है और बिजनिस मैनेजमेंट की तरब जुक रहा है क्योंकि लाखों रुपे महीने के साल के उन्हें मिल जाता है इसलिए जो आगमी पास होता है आयाईटी से भी वो भी जाकर कुछ और करता है जो से नहीं करना चाहिए मैं इसे भी डिस्त कर रहा था कि ऐसा आयाईटी या और जगां ने होकर होता है तक आज जो भी मैनेजमेंट स्टुजेंट से बड़ी-बड़ी फरमे उन्हें बारा-बारा-लाव पोपे है आधे मैंगे पचास खरोड की बात करें फे एक साथा दे देते हैं और मापाप दो चाहते हैं कि चलो मेरा बेटा जो यह वो मेनेजर कि मैनेज कर दो कि उनका क्या होगा जो हमारे देश को मैंने सब चाहता हूं कि अगर आप कुछ एक रूल ऐसा होना चाहिए कि अगर आप मिलिटरी स्कूल से पढ़ते हैं तो आप एंडिये ही जाओगे और आप मिलिटरी बनोगे और देश के से निक बनोगे देश की युद्धा बनोगे कोई आज देश को शक्ति मानों की आवश्यक्ता आज पलिटिशनों की दुरीओ देश हस्तिनापुर के दुरीओं से ज्यादा दुश्ट हो गया है आज आवश्यक्ता है शक्ति मानों की पॉलिटीशन कुछ नहीं करेगा पॉलिटीशन पांच साल राज नहीं चनाता पांच साल अपनी कुरसी पकड़ के बेटा आप किसी कॉलिटीशन को नेका तो नेता जी आए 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 तो नेता जी हमारे होंपर प्रॉबलम है हमारे गाव में हमारे महल recommendations नेता जीटु चुने गए हुमी के द्वारा आते हैं लेकिशत कुर्सिट सब्सक्राइब से हुआ आप Chief तरफ देखेगा जब उसकी सारी निगाव पीछे होती है क्योंकि उसके ड़र है कि अपॉजिशन पार्टि कम बेरी कुछी नखी ज़ते हैं आज सरफ मिल्टरी आज सरफ और सरफ पार्टियां बदल रही हैं अपॉजिशन सरफ अपॉजिशन के लिए होता है पार्लियामेंट में जो कुछ भी होता है मैं समझता हूँ कि ये बच्चे हैरान होते होंगे जब वोग टी-वी में कवरिज लेक्ते होंगे इतना जगड़ा तो हम अपनी क्लास में भी नहीं करते हैं जिसना वोग पार्लियामेंट में लेक्ट रट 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 आप सिर्फ यह मस्त सोचिए कि आप स्वतंतर है तो आपको यह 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 अधिकार है जैसे बच्चों कुछ भी देख सकते हैं नहीं माबाव का करता भी होता कि बच्चों को बच्चों को साज भी कभी वहूं मत दिखाओ शक्तिमान दिखाओ दिस्कवरी चैनल दिखाओ नेश्नल जोग्राफी दिखाओ लेकिन आज के बच्चों की समस्या क्या है कि मा बाप मा किकी पार्टी में जा रही है बाप बिजनेस कर रहा है और बच्चा आया के साथ बैटकर सास भी कभी पहूं देख रहा है उसे यह भी नहीं पता कि शादी क्या होती है वो बैटके कभी जिन्दगी और खुसों और क्या-क्या किरेक्टर देखने जो पता भी नहीं होनी चाहिए और बैए चाहता हूं कि माता-पिता देखे कि मेरा बच्चा क्या कर रहा है और यह ज़रूरी है इसलě मेरे पहता हूं क्यों कि यह बच्चे हमारे डेश के भरतवान हैं करके भविश्य है इनके कंदों पर हमारे देश का भविश्य पिक्ने वाला है अगर इनके कंदे मजबूत होंगे तो हमारा देश मजबूत बनकर निकलेगा इसलिए हर नादिरी का ये करतब है कि वो अपने बच्चे को संसकार देवे क्योंकि सासरी कभी बहुत में जितनी औरते हैं वो हमारे देश की औरत नहीं है हर औरत के देखती हूं तुमारी शाथी कैसे हो प्रेप चोपड़ा के डायलाउग बोलती है ऐसे औरते नहीं हैं हमारे देश लेकिन दिखाया जाता है और हम देखते हैं क्योंकि हम हम बाहर के आने वाले इंवेंशन को और आज के बियान को नहीं रोग सकते लेकिन हम कम से कम अपनी खिड़किया तो बन कर सकते हैं और खिड़किया आप लोगों करता है कि आपका बच्चा इंटरनेट बहुत बड़ी चीज बन गई है हमारे देश के लिए उन्हें वर्ड के लिए वर्ड छोटा हो गया है लेकिन इंटरनेट और दादादी में फरक क्या होता है दादा दादी भी ज्यांग देते हैं इंटरनेट जब खुलता है तो उसे यह नहीं पता होता कि उसके सामने कौन बैठा है और कांग बच्चा है बड़ा है उस सारा अपना ख़जाना खोन देता है और यही छे सारा का बच्चा है चौटी पढ़ने वाला बच्चा बारभी का नानिज लेता है जो उसके लिए इसलिए कहीं न कहीं माता पिता टीचर्स एफ पर्स बनता है कि बच्चों में देश का संसकार डाले, सारा कितना भी बन जाईए आप लेकिन संस्कृति कभी मौडन नहीं हो सकती है इसलिए इक ताटोपुल की महाभारत नहीं चाहती कि वह पहरी थी कि मैं मौडर्ल लोगों के लिए एक महाभारत बनाना चाहती। दुरोपुती को यहां पर टाटू लगाया था। नहीं, संस्कृति जिस दिन मौडर्णाइज होगे तो संस्कृति नहीं रहे। अब भले चितना भी मौडर्ण हो जाओ, आई थी इंडस्टि में आप डिफरंट गैजेट्स किस करो, लेकिन आप सुगा उठकर अपने बड़ों के पहरें शुरुआ कि दिन की शुरुआत करो बड़ों बड़ों से आशिर्वान लेगे। वो संस्कृति मत फ़लो करो जहां पर बेस्टिन में मौम और मौम को ओल्ड मैन, ओल्ड लेडी बोलते हैं। आपका परिवार संयुक्त परिवार है। इसमें रहिए और इसमें शक्तिशाली बनिये। इसमें मैं यहां के स्कूल के सभी लोगों को मैं यह कहना चाहूँगा। आप बहुत अच्छा कर रहे हैं। क्योंकि आज अगर बच्चों में जरुवत है तो वो सिर्फ और सिर्फ अनुशाशन की जरुवत है। मैं हर बच्चे से कहता हूँ कि बहार जाकर आउटडोर गेम्स खेलो। आपके हड़्ियों को विटामिन दी क्या वश्यक्ता है। यह नहीं घंटों से बैठकर कंप्रिटर गेम्स जिए तिक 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 करते रहें। आपके अचिता रख से अंगुठा इतना बढ़ा ओजाएगा दिमाग इतना बढ़ा हो जाएगा शरीर आपके व क्या aapdor गेम्स और सिर्फ क्रिकिट ही आउट्डोर गेम्स भुली दंडा भी है। जो हम बच्पन में खेला करते हैं, आज का बच्चा माफ करना, स्कूल से लॉटता है, तो उसकी मा कहती है, चल बिटा, मुआ दोले तेरी क्यूशन दी चला है, और मैं आपने स्कूल के जमाने में आता था बस्ता, आज का बस्ता जी बिस्तरा लेकर आता है, ऐसे से, स्कूल म और मेरी पड़ोसन मेरी माँ को कहेँ जिस पार्ट लेकर बच्चा नीचे गोटिया खेल रहा है, माँ वज़ती लेकर लेकर है, हमने खेला है, आपने अपना बच्पन जी आए लेकर आज की एडूकेशन सिस्टम में बच्चों से उनका बच्पन जीना जा रहा है, और माँ में उसकी साडी आज की ममीयों में माँ में उसकी साडी मेरी साडी से ज्यादा सफेद क्यों का कॉंप्लेक्स भी मेरी शहेली का बच्चा नंमर टू पर आया है और मेरा बच्चा आठी पर आया। अब ड़ता हर बच्चे में आपने अदब लग राश्म पर पटावर होती है उसको आप पढ़ने दीजिए हस्ते हस्ते खेलते खेलते पढ़ाएगे मैं समझता हो कि होसला मिलिटरी स्कूल में यहां पर लोगों को सिर्फ बढाया रही जाता है और उनको हसते हसते खेड़ते बेखते पढाया जाता है लेकिन मैं आपनी जिंदगी का एक छोटा सा रहसे आपको बता रहा हूं तो कि यहां पर काफी स्टुनेंट्स हैं और मैं आपको यह बाद छोगी से बताना चाहूँगा कि इस मही के कॉंपनेक्स में ज्यादा मत भुसी कि मैं स्कूल में अपनी क्लास में 271 नंबर आया था पचास स्टुडेंट में मैं 27 नंबर में पास हुआ और मेरे भाई साथ अमेरिका में थे और मैंने लेटर लिखा मैं क्लास में 271 नंबर आया हूँ और आज वही मुकेश खणना जिंदगी के उस मुकाम पर है जहां बहुत से लोग पहुचना चाहते हैं तो मैं उसलिए उस मुकाम पर इसलिए नहीं पहुचा कि मैं S.S.C. में फॉस्ट आया इसलिए नहीं कि मैं B.S.C. में फॉस्ट आया इसलिए नहीं कि मैं L.B. में फॉस्ट आया इसलिए कि मैंने जिन्दगी का एक्जाम पास किया है पीचरों को भी कहना चाहूँगा, बाता-पिताओं को भी कहना चाहूँगा कि अपने बच्चों को सिर्फ S.S.E.C. में फस्ट आने के लिए मत उकसाईए जिन्दगी के एक्जाम के लिए तैयार कीजिए और मुझे आशा है कि बच्चों को जिन्दगी का एक्जाम लड़ने के लिए ट्रेंड किया जाता है आप सभी बच्चे शक्तिमान हैं, मेरे दोस्त हैं और पंजित धंगेदर विद्यादर माईदरों का नाशाश्त्री के भी दोस्त हैं आखिर में एक सवाथ बचूँगा आप लोगसे अलाउड है? कितने बच्चे शक्तिमान जान से देखते हैं, जोर से बोले हम ये बिलिट्री स्कूल की आवाज की शक्तिनी बोले जोर से हम कितने बच्चे शक्तिमान से सीखते हैं, जोर से बोले हम अभी देखना हूं क्या सीखते हैं आपके कितरे बच्चे रोज सुबा उठकर दान शाफ करते हैं कितरे बच्चे रोज सुबा उठकर दूद पीते हैं कितरे बच्चे सुबा उठकर बढ़ों के पैर छूते हैं कितरे बच्चे बालों में तेल लगाते हैं कि दिरे बचे नकल बारते हैं? आर्मी के बढ़े-बड़े कैप्टेनों के सामें, आपके देशनों के सामें, आपके बढ़े-बढ़े मतापिताओं के सामें लुशला मेंकृ स्कूल के बच्चे शंति मायते हातों नकल मार पेपक्षी गए नकल नहीं ना मारते हैं? जो से बले नाएं? और जो से बले नाएं? आप सभी लोग शक्तिमान के दोस्त हैं, हैं दोस्त? पैंडित गंदाधर के भी दोस्त हैं? इतने लोगों को गंदाधर का पूरा ना गया है चलिये बेर साथ गोलिए वे वां पूरा नातर्व को भीतत Northern का ये लोगों को ए्या माया दर्व बल्सक्वार्य मुत्वार्य बल्स्त पुरुपर्या थाएं questions